नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Currentpuri में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं यूपीएसआई का जो एग्ज़ाम है वो आज से स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर आज जो है फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट का जो एनालिसिस था वो दोस्तों मैंने कराया है। और साथ साथ फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के लिए अलग अलग मैंने वीडियोस प्रोवाइड करा दिए थे, जिनमें मैंने बताया था कि फर्स्ट शिफ्ट में मैथ और रीजनिंग से कितने क्वेश्चन और किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन बन रहे थे। इसी तरह से जो सेकंड आपका था उसमें भी दोस्तों मैंने प्रोवाइड कराया था कि मैथ और रीजनिंग के किस टॉपिक से कुल कितने प्रश्न बन रहे थे। और साथ साथ जो हिंदी और जीके का एनालिसिस था वो भी दोस्तों मैंने प्रोवाइड कराया है। अगर दोस्तों वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है 3rd shift का दोस्तों ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं यहाँ पर अनुच्छेद 360 में क्या है। तो जो वित्तीय आपात है ये अनुच्छेद 360 के अंतर्गत आता है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है 105वां संविधान संशोधन इसमें जो है क्या है, तो 105वें संविधान संशोधन के अंतर्गत सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े वर्ग हैं उनकी पहचान करके उनकी शक्ति को बढ़ावा देना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त जी का जन्म कहाँ हुआ? तो मैथिली शरण गुप्त जी का जन्म चिरगांव झांसी में हुआ, मतलब झांसी के चिरगांव में हुआ। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हिंदी में सर्वनामों की संख्या कितनी है? तो हिंदी में 11 सर्वनाम है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है यहाँ पर, मैं खाना खा चुकी हूँ, तो इसमें क्या होगा? तो इसमें संयुक्त क्रिया होगी। अगला दोस्तों क्वेश्चन था चाकू का बहुवचन, तो चाकू का बहुवचन चाकू ही होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, शतरंज शतिका के लेखक, तो ये हैं भिखारी दास। भिखारी दास जी ये शतरंज शतिका के लेखक हैं। अगला दोस्तों, इंद्रावती के रचयिता, तो इंद्रावती के रचयिता ये नूर मोहम्मद हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सदैव में कौन सी संधि है? तो इसमें वृद्धि संधि है। अगला क्वेश्चन, देशांतर में कौन सा समास है? तो देशांतर में कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन, दुर्लभ में कौन सी संधि है? मतलब यहाँ पर इसका संधि विच्छेद करना है, इसमें संधि नहीं संधि विच्छेद पूछ रहा है। तो यहाँ पर दुह प्लस लभ, तो आपका यहाँ पर इस तरह से हो जाएगा दुर्लभ। तो ये हो गया दुर्लभ का संधि विच्छेद। अगला क्वेश्चन, पहला सरस्वती सम्मान किसे मिला? तो ये मिला था हरिवंश राय बच्चन जी को। नीति आयोग का गठन कब हुआ? ये हुआ 2015 में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त प्रांत का पहला राज्यपाल कौन था? तो संयुक्त प्रांत का पहला राज्यपाल सर स्पेंसर हरकोर्ट बटलर था। और दोस्तों जो संयुक्त प्रांत है यही जो है यूपी का पुराना नाम है। और दोस्तों मतलब कि अगर कहें संयुक्त प्रांत का पहला राज्यपाल तो, तो भी यही होगा, और यहाँ पर यूपी का पुराना राज्यपाल तो वो भी दोस्तों यही होगा। मतलब यूपी का पहला राज्यपाल वो भी यही और संयुक्त प्रांत का ये भी सेम होगा, क्योंकि जो संयुक्त प्रांत है उसका ही नाम यूपी है, मतलब यूपी का जो पुराना नाम है वो संयुक्त प्रांत है। अगला क्वेश्चन, संतोष यादव ने माउंट एवरेस्ट पर कितनी बार चढ़ाई की, मतलब ये माउंट एवरेस्ट पर कितनी बार चढ़ी? तो दोस्तों ये दो बार चढ़ी थी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सूचना का अधिकार कब आया? तो ये आया 2005 में। तो सूचना का अधिकार ये 2005 में आया। दोस्तों अगर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं इंद्र का पर्यायवाची क्या होता है? तो इंद्र का पर्यायवाची पुरंदर और देवराज होता है। अगला क्वेश्चन, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो ये अहमदाबाद को कहा जाता है। और बरदौली सत्याग्रह कब हुआ? तो बरदौली सत्याग्रह ये हुआ था 12 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को। अगला क्वेश्चन, कैमरे में कौन सा लेंस होता है? तो कैमरे में उत्तल लेंस होता है, कैमरे में उत्तल लेंस होता है। अगला क्वेश्चन, किस संविधान द्वारा महिलाओं को पंचायत में आरक्षण दिया गया? तो ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत दिया गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में दोस्तों ये जो है दिया गया। मतलब यहाँ पर क्वेश्चन एक बार फिर से आप रिपीट कीजिएगा, किस संविधान संशोधन द्वारा? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ये जो है दिया गया था और ये दिया गया था उन्नीस सौ बानवे में। अगला क्वेश्चन, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो ये विटामिन ए की कमी से होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर सार्वजनिक स्थलों पर अश्लील हरकत करने पर कौन सी धारा लगती है? तो आईपीएस धारा दो सौ चौरानवे। इसमें दोस्तों कुछ ज़्यादा हो जाने से, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट का भी कराया, सेकंड का भी कराया और अब यहाँ पर थर्ड की बारी है, तो थर्ड में यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चन थे लास्ट के जो दोस्तों यहाँ पर सेकंड या फर्स्ट के यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। तो दोस्तों वो लोग आप कवर कर लीजिएगा। हालांकि इसमें थर्ड के साथ साथ अन्य भी दोस्तों कुछ क्वेश्चन जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों चलिए आगे देख लेते हैं, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया? तो उन्नीस सौ बहत्तर में आया। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण ये अनुच्छेद उनतीस में। और दोस्तों अवनि लखेरा का संबंध किस खेल से है? तो ये शूटिंग और राजस्थान की, मतलब राजस्थान की शूटिंग से है। अगला क्वेश्चन, झंडा समिति के अध्यक्ष तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नमक का सूत्र एन ए सी एल और वेनेजुएला की राजधानी तो ये काराकस। अगला दोस्तों अगर क्वेश्चन देखते हैं तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष तो एन के सिंह जी ये पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला डिजिटल विश्वविद्यालय कहाँ खुला? तो ये खुला केरल में। अगला क्वेश्चन, अनुच्छेद बत्तीस का संबंध तो ये है संवैधानिक उपचारों के अधिकार से। अगला क्वेश्चन अगर देखते हैं तो अनुच्छेद 20 में क्या है? तो अनुच्छेद 20 में दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों देख लेते हैं, मीराबाई चानू का संबंध किससे है? तो मीराबाई चानू का संबंध भारोत्तोलन से है, मतलब ये मणिपुर की निवासी हैं और भारोत्तोलन से इनका संबंध है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर क्या है? तो ये जो है मीरा इतोवा है। तो ये मीरा इतोवा ये जो है टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व बचत दिवस ये कब मनाया जाता है? ये 30 अक्टूबर को मनाया जाता है। मेक इन इंडिया की शुरुआत 25 सितंबर 2014 को हुई थी। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, पल्लव राजवंश की स्थापना ये सिंह विष्णु, सिंह विष्णु ने पल्लव राजवंश की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, संविधान की पहली बैठक कब हुई थी? ये 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। दोस्तों पहला विश्व पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जनेरियो में। रियो डी जनेरियो में यह दोस्तों हुआ था उन्नीस सौ बानवे में पहला ये पृथ्वी सम्मेलन। अगला दोस्तों क्वेश्चन देख लेते हैं। तो भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो ये था लॉर्ड माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन दोस्तों, खजुराहो का मंदिर कहाँ है? तो खजुराहो का मंदिर मध्य प्रदेश चंदेलों ने बनवाया था इसे और ये मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला दोस्तों क्वेश्चन, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध, तो ये जो है त्रिस्तरीय पंचायती राज से है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ? तो ये हुआ था 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आपने फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के एनालिसिस के वीडियो नहीं देखें दोस्तों वो चैनल पर विजिट करके आप देख सकते हैं। साथ साथ आपको आई बटन में लिंक देखने को मिल जाएगा और साथ साथ दोस्तों आपको एंड स्क्रीन पर भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.